हेलो वेल्कम फ्रेंड्स मेरा नाम है अभी शेख सर्माओ मैं हूँ आपका अनलाइन ट्यूटर आज मैं आपको बताऊंगा कि आप सी लेंग्वेज का जो सौफ्टेर है तर्बो सी प्लस प्लस वो किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं और अपने पीसी में इस्टॉल कर सकते हैं चाहे आपका ओपरेटिंग सिस्टम कोई भी वर्जन हो वो सारा सपोर्ट करेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम यह गूगल ओपन कर लेते हैं यहां पे आपको डालना है तर्बो सी एट एंटर तो तर्बो सी एट डॉट कॉम आ जाएगा और इसे आपको न्यू टैब पर करके ओपन करने के बाद ऐसा वेफसाइट ओपन हो जाएगा यहां पे एक डाउनलोड का ओप्शन दिखाई दे रहा है इस पे आपको क्लिक करना होगा जब डाउनलोड पे क्लिक कर लेंगे तो यहां पे दिखाएगा डाउनलोड के ओप्शन जैसे यहां पे है विंडो 10, 8, 7, 64, 32 बीट का सपोर्टेट और नीचे आते हैं तो यहां पे अगर आप मोबाइल में कोडिंग करना चाहते हैं तो मोबाइल का देखिए एंडोड मासमेलो, एंडोड लॉलिप यहां पे दिखाई दे रहा है उससे नीचे आते हैं तो यहां पे आ रहा है टर्वो सी एंड सी प्लस प्लस विंडोज 10, 64 बीट और यहां पे है विंडोज 10, 32 बीट इससे नीचे आएंगे विंडोज 8.1, 64 बीट, विंडोज 8, 64 बीट और ऐसी 32, 7 कर 64, 7 कर 32, हर बीट यहां पर download now का link दिया हुआ है अब मेरा operating system कौन सा है वो मैं देखता हूँ तो मैंने computer पर मैं click करा right click करके properties और इसमें चेक करते हैं देखो जो मेरा operating system है computer का वो है 64 bit का और है windows 7 ultimate और यहां पर यहां पर देखिए logo मना हुए अब क्या है जो मैंने operating system डाल लगा है वो Windows 7 का ultimate version है तो मैं यहां पर Windows 7 के लिए यहां पर देखिए सबसूब पर लिखा हूँ है free download turbo c c++ 4 window 10 8 7 64 32 सभी bit के लिए support करेगा यहां पर download now का option है और एक है direct download link तो आप जो direct download link है इस पर click करिएगा यह ज्यादा बेटर है तो इस पर जब click करेंगे तो यहां पर देखिए download attachment आगया और यहां लिखा है click here to download your attachment तो मैं यहां पर click here पर यहां पर मैं click कर दूँ क्लिक करने के बाद download का option आजाएगा यहां पर open with और save file है तो save file मैंने selection कर लिया ok का button दबाया देखिए यहां पर download हो रहा है यह जो version है वह 3.1 version है turbo c++ का 4.7 MB का है जल्दी हो जाना चाहिए थोड़ा मेरे नेट भी स्थ्रो चल ला है हुँ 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 ह चलो जी हो एडाउ Monsieur listening इस फॉल्डерм हर m अब ट्रफ दूनर कर नान कर के बार यहाँ पर दूसरा फोल्डर बन जाएगा पोल्डर बनने के बाद में इस फड़र इस पे डबरन किलिक करूंगा यहां पर turbo c++ 3.1 का जो वर्जन है उसका setup आगे है आप इसे right click करके open कर लीजे open करने के बाद yes no का option आ रहा है yes कर लीजे yes करने के बाद यहां पर next का option आ रहा है next कर लीजे I accepted next फिर create desktop icon यानि की desktop पर icon भी बनना चाहिए next करेंगे और उसके बाद यहां पर install के यहां पर launch का एक option है तो मैंने launch कर दी और उसके बाद यह हमारा यह देखिए C language का programming आ गया है और नीचे तक देखिए इसका programming ठीक है और अगर programming चेक करना हो तो आपको पता हिए Alt F9 से हम programming चेक करते हैं और Ctrl F9 से run कराते हैं इसे close करना है तो यहां से quiet से close कर सकते हैं और अगर इसे बंद करना है तो exit क्लिक के आपको इसे बंद करना होगा तो आप अपनी screen पर mini screen पर पहुंच जाएंगे और जब आप देखेंगे तो यहां से आप the file को क्या खेते हैं close कर सकते है close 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 का है ओई फाइल यह तो quiet का है इस पर क्लिक कर लेते हैं यह close हो गया और यहां से new यहां पे आप फिर अपना program create कर सकते हैं बाकि program create करना मैं इसके next video में बताओं और क्या कहते हैं बाकि आपको मैंने आज जो वीडियो में है वो download करना और किस तरह PC में install करें और कैसे open करें वो मैंने बताया है तो I hope so आपको पसंद आया होगा बाकि जो यह टर्बो C++ का जो download link है वो मैं इसी वीडियो के description box में डाल दूँगा आप महाँ पे click करके download कर सकते हैं और मैंने दिखाई दिया आपको download कैसे करना और कैसे start करके install करना है बाकि मिलते हैं आपसे निव वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई-बाई-बाई-टेट किया exit or stop